आकाशवाणी मध्य प्रदेश के साप्ताहिक कार्यक्रम PRADESHIK SAMACHAR DARSHAN में आपका स्वागत है। मैं हूँ राशिद अहमद खान। राज्य में 17 नवंबर को विधानसभा चुनाव के लिए वोट डाले जाएँगे। लिहाजा राजनीतिक दलों के साथ ही प्रशासन भी चुनावी तैयारियों में लगा हुआ है। कार्यक्रम का आज का अंक केंद्रित है चुनावी गतिविधियों पर। शहडोल जिले में क्या गतिविधियाँ चल रही हैं, बता रहे हैं हमारे संवाददाता अरविंद पांडे।
जयसिंहनगर विधानसभा क्षेत्र के इस आदर्श मतदान केंद्र में चुनाव आयोग द्वारा सुझाए गए लगभग सभी सुविधाएँ मौजूद हैं। आकर्षक भवन में चारों ओर स्वच्छता के साथ हरियाली नजर आती है। साज सज्जा ऐसी कि मतदाताओं का मन मोह ले। बैठक व्यवस्था के साथ पेयजल और शौचालय की व्यवस्था उपलब्ध है। मुख्य मार्ग पर मतदान केंद्र होने की वजह से यहाँ मतदाताओं का पहुंचना सुगम है। बुजुर्ग, बीमार और दिव्यांग मतदाताओं के लिए रैंप, व्हील चेयर, प्रथम उपचार बॉक्स के अलावा सुविधा केंद्र है। महिला मतदाताओं की सुविधा का ख्याल रखा गया है। मतदान केंद्र पर छोटे बच्चों के लिए झूले, खेल सामग्री और उनका ख्याल रखने के लिए केयर टेकर की व्यवस्था होगी। इस केंद्र पर 24 घंटे बिजली सप्लाई की सुविधा उपलब्ध है। महिला और पुरुष मतदाताओं के लिए अलग-अलग आगमन और निर्गम द्वार रहेंगे। जिले के तीनों विधानसभा क्षेत्र में कुल 45 आदर्श मतदान केंद्र बनाए गए हैं। इसके अलावा एक-एक यूथ और पीडब्ल्यूडी मतदान केंद्र भी होंगे। जिले में 7 मतदान केंद्र ऐसे हैं जहां किसी तरह का कोई नेटवर्क नहीं है। प्रशासनिक स्तर पर यहां रनर की व्यवस्था की जा रही है। PRADESHIK SAMACHAR DARSHAN के लिए शहडोल से मैं अरविंद पांडे।
सीहोर जिले में मतदाता जागरूकता अभियान के तहत स्वीप गतिविधियाँ आयोजित की जा रही हैं। इसी के तहत मतदाता जागरूकता मैराथन दौड़ का अनूठा आयोजन किया गया। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सीहोर संवाददाता।
सीहोर जिले में चल रहे विधानसभा निर्वाचन 2023 के अंतर्गत जिला प्रशासन द्वारा पिछले एक पखवाड़े से जिले में लगातार स्वीप गतिविधियाँ आयोजित की जा रही हैं। इसी के तहत मतदाता जागरूकता के लिए जिला प्रशासन द्वारा मैराथन दौड़ का अनूठा आयोजन किया गया। 18 वर्ष से 70 साल के प्रतिभागियों की तीन श्रेणियों में आयोजित 5 किलोमीटर लंबी इस मैराथन दौड़ को प्रधान जिला न्यायाधीश अमिताभ मिश्र, कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी प्रवीण सिंह, पुलिस अधीक्षक मयंक अवस्थी तथा जिला पंचायत सीईओ आशीष तिवारी ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इसमें कुल 700 प्रतिभागियों ने उत्साह के साथ भाग लिया। मैराथन दौड़ चर्च ग्राउंड से प्रारंभ होकर तहसील चौराहा, बाल विहार मैदान, जिला अस्पताल चौराहा, टाउन हॉल होते हुए आवासीय स्कूल संस्थान पर समाप्त हुई। मैराथन के पश्चात प्रधान जिला न्यायाधीश अमिताभ मिश्र ने उपस्थित सभी प्रतिभागियों को मतदाता जागरूकता की शपथ दिलवाई।
तीनों ही श्रेणियों में मैराथन दौड़ में प्रथम आने वाले प्रतिभागियों को एलईडी टीवी, द्वितीय को रेफ्रिजरेटर और तृतीय को मिक्सर ग्राइंडर प्रदान किया गया। आयोजक जिला प्रशासन के सहायक कलेक्टर ने इस आयोजन को सफल बताया।
काफ़ी सफल आयोजन रहा है। हमने स्वीप के अंतर्गत जो है मतदाता जागरूकता के लिए इस मैराथन का आयोजन किया था और इसमें लगभग हज़ार से 1100 लोगों ने पार्टिसिपेट किया है और बहुत सारे हमारे जिला प्रशासन के अधिकारियों ने भी पार्टिसिपेट किया है। और मुझे उम्मीद है कि इस शहर में एक मतदान के प्रति जो जागरूकता हम चाहते थे उसके उसमें माहौल बनेगा और हमें उम्मीद है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग सीहोर के वोट डालने आएंगे। मेरी सीहोर के मतदाताओं से यही अपील है कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वोट करें और जो हमारा नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा मतदान का सीहोर का लक्ष्य है उसे पूर्ण करें।
PRADESHIK समाचार दर्शन के लिए सीहोर से प्रदीप चौहान।
अब चलते हैं रतलाम, जहां से हमारी संवाददाता अदिति मिश्रा चुनावी तैयारियों को लेकर ज्यादा जानकारी दे रही हैं।
रतलाम जिले की पांचों विधानसभा सीटों पर निर्वाचन कार्य के लिए जिला प्रशासन के साथ ही सुरक्षा बल और अन्य एजेंसियां तेजी से अपना काम कर रही हैं। प्रशिक्षण के साथ ही सुरक्षा बल त्योहारी सीजन में सीमाओं पर चेकिंग और पोस्टिंग भी बढ़ा चुके हैं। अंतर्राज्यीय सीमाओं पर भी विशेष नजर रखी जा रही है। इसके साथ ही निर्वाचन में जो सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है वो है मतदाता जागरूकता का, जिसके लिए स्वीप के नोडल अधिकारी रजनीश सिन्हा और सहायक नोडल अधिकारी अंकिता पंड्या के निर्देशन में अनूठी पहल की जा रही है। रतलाम जिले के बाजना क्षेत्र में आदिवासियों और केवट समाज के मछुआरों को प्रेरित करने के लिए नए नए प्रयोग किए गए हैं। पर्यवेक्षक एहतेशाम अंसारी के नेतृत्व में मतदाता जागरूकता के लिए माही नदी में उतरकर मछुआरों को प्रेरित किया गया। इसके साथ ही यहाँ काक भगोड़े की मदद से भीली बोली में गाने बनाकर भी प्रचारित किए गए हैं। इनका असर भी अब देखा जा रहा है। ईंट भट्टों में काम करने वाले मजदूरों को भी जागरूक करने के लिए ढोल बजाकर नाचते गाते गीत गाए जा रहे हैं। खास बात यह है कि ये सभी गीत स्थानीय बोलियों में होने के कारण काफी पसंद किए जा रहे हैं। पूरे जिले में कहीं मेहंदी बनाकर तो कहीं पाती लिखकर भी मतदाताओं से मतदान करने की अपील की जा रही है। समाचार दर्शन के लिए रतलाम से मैं अदिति मिश्रा।
सतना और मैहर जिले में क्या गतिविधियां जारी हैं, बता रहे हैं हमारे संवाददाता लाल बहादुर तिवारी।
सतना और मैहर जिले में 17 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए जिला प्रशासन द्वारा चुनाव आयोग के दिशा निर्देशानुसार तैयारियां की जा रही हैं।
जिले के चित्रकूट, रैगांव, नागौद, सतना, मैहर, अमरपाटन और रामपुर बघेलान विधानसभा क्षेत्र के मतदान दलों को मास्टर ट्रेनर्स द्वारा मतदान प्रक्रिया, ईवीएम, सीयू, बीयू, वीवीपैट संचालन, मतदाता पहचान आदि मतदान केंद्र में की जाने वाली समस्त प्रक्रिया संचालन आदि का प्रशिक्षण दिया गया। जिले में मतदाता जागरूकता का संदेश देने के लिए दीवार लेखन, रंगोली, मेहंदी प्रतियोगिता, मानव श्रृंखला रैली और शपथ आदि दिलाकर जागरूक कराया जा रहा है। वहीं सभी प्रेक्षकों की उपस्थिति में सात विधानसभा क्षेत्रों में स्थापित कुल 1950 मतदान केंद्र और रिजर्व सहित कुल दो हज़ार एक सौ सैंतालीस मतदान दलों का द्वितीय रैंडमाइजेशन किया गया। जिले की सभी विधानसभा क्षेत्र में घर बैठे पोस्टल मतदान की सुविधा के एक हजार नौ सौ पचासी दिव्यांगजनों और 80 वर्ष से अधिक आयु के मतदाताओं के लिए पोलिंग पार्टियों ने घर घर जाकर पोस्टल मतदान कराया। चुनाव मैदान में उतरे सभी प्रत्याशी अपने कार्यकर्ताओं के साथ घर घर जाकर मतदाताओं से संपर्क कर वोट मांग रहे हैं। वहीं राष्ट्रीय पार्टियों के वरिष्ठ नेता भी चुनावी रैलियों को संबोधित कर प्रचार कर रहे हैं।
सबसे पहले तो सतना जिले के सभी निवासियों को जो आने वाले त्योहारों की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। साथ ही सभी की जानकारी में है कि चित्रकूट में अगले पाँच दिनों में एक बड़ा मेला लगता है, इसमें बड़ी संख्या में श्रद्धालु आते हैं। आप सभी की जानकारी में है कि इस समय चुनाव का भी समय चल रहा है और सत्रह तारीख को हमारे पूरे ज़िले में वोटिंग है, पर जिससे वोटिंग खत्म होने से अड़तालीस घंटे पहले कोई भी व्यक्ति जो उस विधानसभा का वोटर नहीं है वो उस एरिया में नहीं रह सकता है। चौदह तारीख तक चित्रकूट का मेला रहेगा। तो आप सभी से निवेदन है कि जो भी लोग इस मेले में आएँ वो पूरी श्रद्धा के साथ में दर्शन करें, लेकिन पंद्रह को हर हाल में अपने गंतव्य के लिए रवाना भी हो जाए। साथ ही सतना जिले के सभी निवासियों से ये निवेदन भी है और एक अपील भी है कि आने वाले चुनाव में सत्रह तारीख को मतदान में बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और अपने ज़िले के परसेंटेज को हम और अच्छा करेंगे। सभी लोग अपने अधिकार का प्रयोग करें जिससे कि हम लोकतंत्र को और मजबूत कर सकें।
PRADESHIK SAMACHAR DARSHAN के लिए सतना से मैं लाल बहादुर तिवारी।
पन्ना से ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता दिलीप कुमार शर्मा।
पन्ना जिले में शांतिपूर्ण और निष्पक्ष मतदान के लिए व्यापक तैयारियाँ की गई हैं। कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी हरजिंदर सिंह ने मतदान दलों को सामग्री वितरण के दृष्टिगत 15 नवंबर तक शासकीय पॉलीटेक्निक महाविद्यालय पन्ना में अनिवार्य रूप से आवश्यक काउंटर टेबल, फर्नीचर, सूचना पटल इत्यादि व्यवस्थाएँ सुनिश्चित करने के लिए डिप्टी कलेक्टर रोहित वर्मा को नोडल अधिकारी नियुक्त किया है, जबकि बतौर सहयोगी उपयंत्री अनुपम शुक्ला, अरविंद सिंह गौर और लोकेन्द्र सिंह की ड्यूटी लगाई गई है। इसी तरह विधानसभा अधिकारियों को दायित्व सौंपा गया है। पवई के लिए जनपद पंचायत सीईओ शाहनगर प्रसन्न चक्रवर्ती, गुनौर के लिए जनपद पंचायत सीईओ गुनौर आनंद शुक्ला और पन्ना के लिए जनपद पंचायत सीईओ अजयगढ़ सतीश नागवंशी की ड्यूटी निर्धारित की गई है, जबकि बतौर सहयोगी पन्ना विधानसभा में सीएमओ अजयगढ़ राजेंद्र सिंह, गुनौर के लिए सीएमओ ककरेटी ओटी मिश्रा और पन्ना के लिए सीएमओ शशि कपूर गढ़पाले को नियुक्त किया गया है। PRADESHIK समाचार दर्शन के लिए पन्ना से मैं दिलीप कुमार शर्मा।
उधर रीवा में भी चुनावी तैयारियाँ अंतिम चरण में हैं। हमारी संवाददाता आरती श्रीवास्तव ज़्यादा जानकारी दे रही हैं।
विधानसभा निर्वाचन के लिए रीवा एवं मऊगंज जिले के सभी आठ विधानसभा क्षेत्रों में 17 नवंबर को प्रातः सात बजे से शाम छह बजे तक मतदान कराया जाएगा। कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी के निर्देशन में जिले में शत प्रतिशत मतदान के लिए मतदाताओं को जागरूक करने हेतु जागरूकता अभियान के विभिन्न कार्यक्रमों का सिलसिला लगातार जारी है। इसी क्रम में रीवा कलेक्ट्रेट परिसर में दीपोत्सव कार्यक्रम आयोजित कर हजारों हजार की संख्या में जगमग दीपों से मतदान का संदेश दिया गया। इस अवसर पर मतदान करने की शपथ भी दिलाई गई। आसमान में पैरासूट दीप छोड़कर मतदाताओं को मतदान करने के लिए प्रेरित किया गया। इसके अलावा स्थानीय कलाकार विभूति मिश्रा द्वारा कलेक्ट्रेट परिसर में बनाई गई मतदान को प्रेरित करती विशाल रंगोली के साथ जगमग दीपों के माध्यम से स्वीप अभियान के तहत मतदाता जागरूकता कार्यक्रम में मतदाताओं को मतदान के लिए जागरूक किया गया। संपूर्ण जिले में मतदान की प्रेरणा देते बैनर नारों के साथ जागरूकता रैली, आंगनवाड़ी केंद्रों में दीपोत्सव एवं रंगोली सजाकर मतदान के संदेश दिए जा रहे हैं। PRADESHIK समाचार दर्शन के लिए रीवा से मैं आरती श्रीवास्तव।
शाजापुर ज़िले में 80 वर्ष से अधिक उम्र के मतदाताओं ने घर बैठे मताधिकार का इस्तेमाल किया। और जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता Ajit Parashar।
Vote from home, जी हाँ, ये सुविधा इस बार चुनाव आयोग ने पहली बार दी है। इसी के तहत शाजापुर में भी 80 वर्ष से अधिक के बुजुर्गों और दिव्यांगों ने अपने घर से विधानसभा चुनाव को लेकर मतदान किया। शाजापुर जिले की तीनों विधानसभा में कुल सात सौ तिरपन बुजुर्गों और दिव्यांगों ने घर से वोट डालने के लिए सूचना दी थी। उसके बाद 6 नवंबर को विभिन्न क्षेत्रों में अलग अलग मतदान दल इन बुजुर्ग दिव्य और दिव्यांग मतदाताओं के घर पहुँचे और पोस्टल बैलेट के जरिए वोट डलवाया। वहीं घर पर मतदान के दौरान गोपनीयता और सुरक्षा का खास ख्याल भी रखा गया। मतदान के लिए बाकायदा वोटिंग कंपार्टमेंट बनाया गया। 6 नवंबर को मतदान की शुरुआत हुई और किसी कारणवश जो मतदाता इस दिन अपने घर पर उपलब्ध नहीं हुए, उनके लिए मतदान दल 10 नवंबर को दोबारा उनके घर गए और मतदान करवाया। चुनाव आयोग ने पहली बार 80 वर्ष से अधिक के बुजुर्गों और 40 फीसदी से ज़्यादा दिव्यांगों को घर से वोट डालने की सुविधा दी है।
वहीं इस दौरान घर से मतदान करने वाले बुजुर्ग मतदाता सहित दिव्यांग खुश दिखाई दिए। उन्होंने आयोग की इस पहल की जमकर तारीफ की। जानकारी देते हुए जिला उप निर्वाचन अधिकारी अखिल राठौर ने इस इसे अभिनव पहल बताते हुए जानकारी दी कि जिले के तीनों विधानसभाओं से सात सौ तिरपन बुजुर्ग और दिव्यांगों ने इस व्यवस्था को सिलेक्ट किया था। उनमें से 718 लोगों ने घर बैठे मताधिकार का प्रयोग किया, जबकि 19 लोग अनुपस्थित रहे।
ये निर्वाचन आयोग की अभिनव पहल थी कि इस बार दिव्यांग एवं 80 वर्ष से अधिक उम्र के मतदाताओं को घर पहुँच जाकर, घर जाकर वोटिंग कराने का प्रयास किया गया और ये काफ़ी हद तक सफल रहा। और इसमें हमारे ज़िले में तीनों विधानसभाओं में कुल सात सौ तिरपन मतदाताओं ने ये व्यवस्था को ऑप्ट किया था, इसको सिलेक्ट किया था और इसके अगेंस्ट 718 लोगों की वोटिंग कराई गई, अर्थात 96 परसेंट से ऊपर हम लोगों ने मतदान इस व्यवस्था के तहत कराया और जिसमें मात्र 19 लोग हैं वो उपस्थित पाए गए दूसरी बार में भी। अतः ये व्यवस्था और ये आयोग की ये अभिनव पहल बहुत हद तक सफल कही जा सकती है।
ठीक, thank you. PRADESHIK SAMACHAR DARSHAN के लिए शाजापुर से अजीत पाराशर की रिपोर्ट।
आज के इस अंक में इतना ही। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।